प्रिय दर्शकों, आपके चैनल ध्यान और स्वास्थ्य जीवन जीने की कला में आपका स्वागत है। आज हम बौद्ध धर्म में ध्यान के बारे में जानेंगे। बौद्ध ध्यान मानसिक एकाग्रता का अभ्यास जो अंततः कई चरणों के माध्यम से आध्यात्मिक स्वतंत्रता, निर्वाण के अंतिम लक्ष्य तक ले जाता है। ध्यान बौद्ध धर्म में एक केंद्रीय स्थान रखता है और अपने उच्चतम चरणों में ज्ञान या प्रज्ञा द्वारा लाई गई अंतर्दृष्टि के साथ उत्तरोत्तर बढ़ी हुई अंतर्मुखता के अनुशासन को जोड़ता है। एकाग्रता की वस्तु कम्मत्थाना व्यक्ति और स्थिति के अनुसार भिन्न हो सकती है। एक पाली पाठ में 40 कम्मत्थानों की सूची दी गई है, जिनमें उपकरण जैसे कि रंग या प्रकाश, घृणित चीजें जैसे एक शव, यादें बुद्ध के रूप में और ब्रह्मविहार सद्गुण जैसे मित्रता शामिल हैं। चार चरण जिन्हें संस्कृत में ध्यान या पाली में झानस कहा जाता है, बाहरी संवेदी दुनिया से ध्यान हटाने में प्रतिष्ठित है। एक, बाहरी दुनिया से अलगाव और आनंद और सहजता की चेतना। दो, एकाग्रता, तर्क और जांच के दमन के साथ। तीन, खुशी का निधन, सहजता की भावना शेष रहने के साथ। और चार, सहजता का भी निधन, जिससे शुद्ध आत्मकब्जे और समता की स्थिति आती है। ध्यान के बाद चार और आध्यात्मिक अभ्यास होते हैं, समापत्ति, प्राप्तियां। एक, अंतरिक्ष की अनंतता की चेतना। दो, अनुभूति की अनंतता की चेतना। तीन, चीजों की अवास्तविकता, शून्यता के प्रति चिंता। और चार, विचार की वस्तु के रूप में अवास्तविकता की चेतना। बौद्ध ध्यान के चरण हिंदू ध्यान योग देखें के साथ कई समानताएं दिखाते हैं, जो प्राचीन भारत में एक सामान्य परंपरा को दर्शाते हैं। हालांकि बौद्ध परम समाधि अवस्था को क्षणिक बताते हैं। अंतिम निर्वाण के लिए ज्ञान की अंतर्दृष्टि की आवश्यकता होती है। ज्ञान विकसित करने के लिए जो अभ्यास किए जाते हैं उनमें वास्तविकता की वास्तविक प्रकृति या सभी घटनाओं को बनाने वाले वातानुकूलित और बिना शर्त धर्मों तत्वों पर ध्यान शामिल होता है। ध्यान हालांकि बौद्ध धर्म के सभी विद्यालयों में महत्वपूर्ण है, विभिन्न परंपराओं के भीतर विशिष्ट विविधताएं विकसित हुई हैं। चीन और जापान में ध्यान ध्यान के अभ्यास को अपने स्वयं के एक स्कूल क्रमशः चान और जैन के रूप में विकसित करने के लिए पर्याप्त महत्व मिला, जिसमें ध्यान स्कूल की सबसे आवश्यक विशेषता है। प्रिय दर्शकों, आशा है आपको यह वीडियो पसंद आएगा। यदि आप वास्तव में इस वीडियो का महत्व समझते हैं तो कृपया इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को हार्दिक धन्यवाद।